राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता नवाब मलिक पर देशद्रोह का आरोप लगाते हुए भारतीय जनता युवा मोर्चा की ओर से नवाब मलिक के खिलाफ आंदोलन किया गया। इस दौरान राकांपा नेता नवाब मलिक का पुतला भी फूका गया।
राकंपा नेता नवाब मलिक द्वारा एक देशद्रोही से जमीन का लेन देन किया गया है, ऐसा आरोप पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस द्वारा लगाए जाने के बाद राज्य की राजनीति गर्मा गई है। देवेंद्र फडणवीस के इस बयान से कहीं न कहीं आरोप प्रत्यारोपों का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी बीच बुधवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता नवाब मलिक पर देशद्रोह का आरोप लगाते हुए भारतीय जनता युवा मोर्चा की ओर से नवाब मलिक के खिलाफ आंदोलन किया गया। इस संदर्भ में बात करते हुए भाजपा युवा मोर्चा की शिवाली दानी ने कहा कि नवाब मलिक द्वारा किया गया ये कृत्य बेहद ही निंदनीय है। वहीं मुन्ना यादव पर लगाए गए आरोपों पर उनका कहना था कि बदला लेने की दृष्टि से राजनीति की जा रही है।
भारतीय जनता युवा मोर्चा nagpur महानगराद्वारे आज इथे आम्ही नवाब मलिक, देशद्रोही नवाब मलिक याचा निषेधाचा कार्यक्रम करत आहोत। संपूर्ण महाराष्ट्रामध्ये हे निषेधाचे कार्यक्रम आज चालू आहे। ज्या प्रकारे आतंकवाद्यांशी संबंध असलेल्या व्यक्तीकडून जमिनीचा व्यवहार नवाब मलिक आणि त्यांच्या संपूर्ण कुटुंबियांतर्फे करण्यात आला, जी अतिशय निंदनीय गोष्ट आहे। याला देशद्रोहच फक्त एवढं नाव देता येईल आणि देशद्रोही लोकांनी सरकार चालवावं हे कुठल्याही परिस्थितीमध्ये भारतीय जनता युवा मोर्चा सहन करणार नाही। त्यामुळे नवाब मलिक, देशद्रोही नवाब मलिक यांनी तात्काळ राजीनामा द्यावा ही आमची इथे मागणी आहे आणि आम्ही आज त्यांचा इथे निषेध करतो।
बता दें कि इस दरमियान नवाब मलिक का विरोध करते हुए भारतीय जनता युवा मोर्चा ने मलिक का पुतला फूंककर उनके खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ दिशा हटवा, BCN news, nagpur.